बिग ब्रेकिंग, NDA संसदीय दल की बैठक में शामिल हुए गोपाल कांडा। दिल्ली, पुराने संसद भवन में NDA संसदीय दल की बैठक आयोजित की गई। इस महत्वपूर्ण बैठक में NDA के सभी घटक दलों के नेता और सांसद शामिल हुए। हरियाणा लोकहित पार्टी एचएलपी के अध्यक्ष और सिरसा विधायक गोपाल कांडा ने भी इस बैठक में भाग लिया। इस अवसर पर बैठक में नरेंद्र मोदी को पुनः संसदीय दल का नेता चुना गया। बैठक में गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और टीडीपी नेता चंद्रबाबू नायडू भी मौजूद थे। हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी और पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल भी बैठक में उपस्थित रहे। इसके अलावा कई राज्यों के मुख्यमंत्री और NDA के अन्य घटक दलों के नेता भी इस बैठक में शामिल हुए। हरियाणा से NDA में एचएलपी एकमात्र सहयोगी दल है। NDA संसदीय दल की बैठक के बाद एचएलपी सुप्रीमो गोपाल कांडा ने बयान जारी करते हुए श्री नरेंद्र मोदी को तीसरी बार NDA संसदीय दल का नेता चुने जाने पर बधाई दी। उन्होंने कहा कि मोदी के नेतृत्व में भारत का गौरव बढ़ा है और 2047 तक विकसित भारत के संकल्प को साकार करेंगे नरेंद्र मोदी। गोपाल कांडा ने कहा, आज का दिन ऐतिहासिक है। मां भारती की सेवा में नरेंद्र मोदी जी समर्पित हैं और उनके नेतृत्व में भारत दुनिया की आर्थिक महाशक्ति बनेगा।